हलो माइ डियर चियांस, सब बढ़िया, मैं हूँ आपका आसू भाईया और आप सभी के स्वागत हैं हमारे X-TRALED Academy A2 पर तो बच्चे, पिछले कलास में हमने किसके बारे में पढ़ाता? हमने पढ़ाता घनी एकाई सेल के बारे में घनी इकाई सेल में जो कोर लंबाई होता है वो कितना होता है उसकी जो फलक विकलन होता है उसकी लंबाई कितना होता है उसका जो काय विकलन होता है उसका क्या लंबाई होता है ठीक ना इन सभी के बारे में हम लोगों ने अध्यान कर लिया था आज इसी को ही अधार मानकर आप लोग का Lecture No.8 लेकर आया हूं Lecture No.8 में हम लोग पढ़ेंगे किसके बारे में समणवै संख्या तो कापी उस सब्सक्र निकालो भई और लिखना सुरू करो ठीक ना? आज हम लोग पढ़ेंगे किसके बारे में समणवै संख्या coordination number जोते हैं क्या होता है coordination number क्या होता है कोई crystal है तो उसमें जो अब्यवी कण है चाहे अनू हो परमानू हो चाहे आयन हो वो अपने निकट वर्ति कितने अनू या परमानू या आयन से घिरा हुआ है वह उसका कहलाता है क्या समणवय संख्या क्या कहलाता है समणवय संख्या मतलब कोई क्रिश्टल है तो उस क्रिश्टल में जो उपस्थित अव्यविकन है वो अपने कितने निकटतम परमानूं से घीरा हुआ है वो कहलाता है उसका क्या समणवय संख्या तो लिख लेते हैं समणवय संख्या क्या होता है ठीक है लिखो चलो किसी क्रिश्टल के अव्यविकन किसी क्रिश्टल के किसी क्रिश्टल के अव्यविकन अव्यविकन क्या क्या हो सकते हैं बोलो हमें अनू परमानू या आयन क्रिस्टल के अव्यविकन अनू परमानू या आयन ठीक ना किसी क्रिस्टल के अव्यविकन अपने निकट इस्थित अपने निकट इस्थित जितने अनु पर्मानु या आयन से घिरे हुए होते हैं जितने अनु पर्मानु या आयन से घिरे होते हैं उसे उसकी समनवय संख्या कहते हैं समनवय संख्या कहते हैं समनवय संख्या कहते हैं कहते हैं मालो कोई क्रिश्टल जा लग है जैसे कि देहान से देखो एक क्रिश्टल बना रहो है घणी का इसल है ठेके न यह देखो चलो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ यह बीज में एक अव्यवी क्रिश्टल है ठेके न अब यह कितने अनुपरमाणों यह से घिरा हुआ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ तो इसकी समनवय संख्या क्या हो जाएगा समझ पारे अभी नीजी समनवय संख्या क्या है कि जो कोई भी अव्यवी कण है वो आपने आस पास कितने निकरतम परमाणों से घिरा हुआ है क्लियर है कि नि तो यह कितने से घिरा हुआ है आच्छा, मालो ऐनी क्रिस्टल होतो ऐनी क्रिस्टल कैसे रहता है और माल लो खोई तो आयनी क्रिष्टल अहीं तो अपने समीः और और एक दो तीन चार तो इसकी समणवय संख्या क्या होगा चार और माल लो तुम्हारा ऐसा बोलेंगे मतलब आयनी क्रिष्टल में क्या होता है आयनी क्रिष्टल में उपस्थित कोई आयन जो है अपने से विपरित उपस्थित आविस जितने आविस से घिरा हुआ होता है जितने समणवाय संख्या का मान आयनिक क्रिश्टल के लिए कैसे परिभासित करोगे कि किसी आयनिक क्रिश्टल में ठीक है नौर्मल क्या बलता हूं कि अब यह भी कर रहते हैं आपमें निकड़ताम इस्थित जितने अनुपरवाणू यह आयन से घिरा होता है उसे उसकी क्या बोलता है समणवाय संख्या लेकिन मान आयनिक क्रिश्टल का बात करें तो क्या बोलोगी आयनिक क्रिश्टल है ठीक ना आयनिक क्रिश्टल में उपस्थित आयन उपस्थित आयन जितने अपने जितने अपने विपरित आयनों से घिरा होता है विपरित आयनों से घिरा होता है घिर हुआ है उसकी समणवय संख्या कहते हैं उसकी समणवय संख्या कहते हैं clear है परिभासा कुछ नहीं है टाइम पास है परिभासा कि कोई आयनी क्रिष्टल है तो उसमें जो अव्यवीकन है वो अव्यवी का ने, अपने समी पिस्तित, कितने अनु प्रमानु यायन से घipp हुआ है ठीक उसके निकटतम का बात करू हो, अरे भी यार जैसे कि मैं भीड का निरु आ बधुड में चल रहूं तो मैं अपने भीड में मैं बहुत भीड है, मेरे आपको सिर्फ संवननव करते हैं तो आपको और सिर्फम समनवैंns याद रहना है ठोड़ए थर आगे जाओगे तो आपको सेकन्थ नियरेश्ट नाइबर कॉडिनेशन नम रहा, तो ना लोत धिखो समनवैंतों किस में अध्ययन कर रहे है, घनी काई सूल要 कर रहे हैं घनी काई सेल, तो जो घनी काई सेल होता है वो मुखेता कितने प्रकार का होता है बोलो मैं सबसे पहले SEC, दूसरा BCC और तिसरा होता है क्या, FCC तो तीनों में समणवे संख्या देखते हैं clear है कि नहीं, तीनों में क्या देखेंगे कि समनुए संख्या लिए कि मिटा दो चलो मिटा रहूं है अ कि अब बात करेंगे हम लूं किसमे किसमे क्या क्या होता है तो सबसे पहले देखते हैं SEC में समनवाय संख्या समनवाय संख्या SEC में समनवाय संख्या कैसे देखोगी ध्यान से देखो SEC में क्या होता है जितने भी अव्यवीकन होते है ठीक ना अनुपरवानु यह जो आयन होते हैं अव्यवीकन होते हैं वह कहां पास उपस्तित होते हैं केवल और केवल तो कोने पर उपसे थे त होते हैं प्लेयर है किसमें उपसे थे थे हैं कोने पर एक को ना दो कोना तीन कोना चार कोना बाच छै साथ और यह आठो आठो कोने पर उपस्ति थे अच्छा ये तुम्हारा यूनिट है क्रिश्टल जलक का इकाई से लहां यह और आगे बढ़ेगा इधर भी आगे जाएगा ना भाई ऐसे इधर भी आगे जाएगा समझ रहो यह उपर गया इधर गया पीछे तो जाई रहा एक सामन तीन चार नहां से देखना देखना एक दो तीन चार पाँच और ये छे समझ आ रहा है कि नहीं टोटल कितने से घीरा हुआ है छे क्लियर है तो भूजा की लंबाई ठीक है ना यहीं कि ऐसे बोल सकते हो कैसे बोल सकते हैं एक मिनत ना निकरतम भूजा की कनों के बीच की नियूनतम दूरी क्या होगा एक कन है तो दूसरे कन के बीच की नियूनतम दूरी क्या है यहां से लेकर यहां तक है तो उसका भी नियूनतम दूरी क्या होगा तो सिसी में पहला चीज़ दो याद रखना कनों के बीच की नियूनतम दूरी क्या होता है कनों वीडियो में पताया था एंडर रूट तो फलक भी करना का लंबाई अच्छा इस को नहीं से लेकार इस वाले को नहीं पिछले को नहीं से आगे वाले को नहीं एंडर रूट थरी क्लियर है कि नहीं यहां तक समझा रहा है तो कणों के पीछ कर नियुनतम दूरी कितना होगा कितना जैगा कितना जैगा तुम ही लोग बताओ चलो समझा कमाना जैगा 6 क्या जैगा ठीक है कणों के पीछ क्णों के पीछ क्या उल यह है अच्छा सेकेंड नियरेष्ट नाइबर कौन होगा नियरेष्ट नाइबर कौन होगा पडोसी जी पडोसी ठीक है सेकेंड नियरेष्ट नाइबर कौन होगा रे मतलब यह देखो पहरा इतना दूरी है मैं बोलन कि माल लो मैं यह हूं ठीक है तो मेरा समणवाय संख्य तुम पूछे त इतने लोग से भी रहा हूं, तो मेरा प्रथम समझवेशंख्या क्या होगा? साथ, ये प्रथम निकटम दूरी होगा मेरा, अचा, इसके बाद, और कुछ लोग मेरे कमान लोग घे रहे होंगे, एक, दो, तीन, ऐसा है, समझ रहोगी नहीं, तो यहाँ पास ऐसा है, समझ पा रहे हो नहीं, तो मैं क्या बोड़ों की प्रथम, देखो, कणों की बीच की सबसे पहला नियूनतम दूरी देखा, जो सबसे पहला जो पडोसी रहेगा, ठीक है, वो कितना होता है, उसकी समझ पास पास घिरा रहेगा, उसके बाद, और कौन से दूसरा वाला रहेगा, सेकेंड नियरिष्ट नाइबर कौन से रहेगा, ठीक है, देखो, ए है, एंडर रूट टू है, कि यहां से लिकर, यहां तक का दूरी ज्यादा पास रहेगा, इस नोरों के कणों के अपिक्छा, तो क्या आजएगा, नुनतम दूरी कितना हो जाएगा, एंडर रूट टू, और याद रहना, एंडर रूट टू रहता है, तो याद करवा इस करद से निकाल कर बताऊंगा, ए रहेगा, ए रहेका, ए भाइ two रहेगा, ए भाइ four रहेगा, कभी भी ऐसा दिख जाए तुमको, ठीक ना, यदि कनों के बीच की नियूनतम दूरी, ए दिख जाईगा, ए भाइ two दिख जाए, संभणों म। रहेगा, भाइ तो साझा होग 12 और कभी भी ऐसा वालए देख जाया एंडा रूट 3 been 2 ऐसा डूर आधी हमीश कभी भी कनउ के बीच का और रूरी दिखके त्वाइख कितना आएंगा तुमहारा च्हें एंडा रूट 2 में देखोगे तो क्या जाएगा 12 और ये अंडर रूट 3 के हिसाब से देखो कितना है गा 8 मैं तुम लोगो 100 ट्रिक बतारों नगा ये ट्रिक है भी कभी भी कणों के बीच के निउनातंग दूरी ये दिखते है देखो तो कणों के बीच के नियू नताम दूरी कितना दिखा? ए तो क्या आगया? 6. अई अधर रूट 2 वाला दिखा? क्या आगया? 12. तृती यह क्या होगा? देखो पहला दूरी यह होगा, यह थोड़ा से उससे बड़ा है, अब यह थोड़ा और ज़़ा बड़ा है, तो तीसरा स प्रड़ोसी कौन है, जो तुम्हारे निकर तम प्रड़ोसी है, उसके बाद वाले बताओगे, समध रोगनी, तो पहला प्रड़ोसी तो हो गया, क्या तुम्हारा ए वाला हो गया? दूनों एकदम पास पास हैं जी, इसकी संगे कितना होता है? 6. मैं बोला हूँ न, एक पर पास ही, तुम्हारे काम का चीज है, ठीक है, बोडम तो यहां तक छाप कर आ जाओगे, आगे का कौन बताता है? ध्यान से सुना करो, कोई भी चीज को, ध्यान दो इधर, ठीक है, तो थर्ड न ए रिष्ट नाइबर कौन होगा, चलो बताओ, थर्ड न ए रिष्ट नाइब चलो, छापो, जल्दी करो, जल्दी, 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 सिसी में केवल कौने पर होते हैं ना जी, सिसी में केवल कौने पर है, तो इसके जश्ट समीब तो यह होगा ना, उसके बाद ये से फलक विकरना वाला, ये दूसरा वाला होगा, उसके बाद कहां से कहां जो तो यहां से यह वाला रहेगा उसके पास यहां वाला दूरी रहेगा अठीक है समझ आगया होगा बही और नहीं आए होगा तो leaders रहता है लेकिन मैं घ्लिठा जानने तो जाने इसको है क्लियर है क्या आगे बढ़ जाओ और जाएं चलो आगे बढ़ते हैं मैं मिटा रहूं ठेक है अब सक्सक्राइब करें किसका किसका बात करेंगे किसलों कितना होगा तो टो बिसी सी में समण मैं संख्या कैसे गयाद करूँ चलो देखो यह दिखो एक लगता पहले तो कुण यह पर रहता है इतना सब को पता होगा ठीक और उसके सांसाथ कहा रहता है किंदर पर रहता है अब यहां से यहां तक कर दियुकिन जेखो यहां से तक कर दिरता है क्या तुमहारह यहां दूरी हूता है और यह उडेर है यह था एंडर रूट 3 लेकिन यह वाला जो दूरी है इतना यहां से लिकर यह काय केंद्र है न भी काय केंद्र को चुकर जा रहा है तो यह हो किया है एंडर रूट 3 भाई 2 तो ये बताओ certificate, यहां से लेकर यहां तक का दूरी? यहांवाला दूरी, यह वाला दूरी, कौनसा जाधा पाश होगा यह वाला पास होगा प्रथम जो आएगा? नियूनत्म दूरी aEnaud refuge 3 by 2 65 कभी भी under root 3 explains. इस वाला आझाए नथा है तो क्या आएगा? यहां तक क्लियर है क्या यहां तक समझ आया क्या देख लो और भाई देख लो देख लो देख लो एंडर रुट त्री भाई टू कैसे आया है क्लियर है अच्छा दुटी यह क्या होगा देखो यह वाला दूरी तो और जाता है यह वाला दूरी देखो यह वाला जो दूरी है ना यह थोड़ा कम रहता है कैसे बता इसको मानो भई ढूर ऑपने घर का कुना देखो यहां से लिकर यह को ले रहा हो वहां से लेकर यहां तक कर जो दूरी है वह हो तुम्हारे घर की फलक का यह जो एक कोर है ना उसके लंबाई से कम हो गा समझ पार है तो प्रथम निकटम संख्या तो वही होगा ना और वहां से लेकर ये वाला जो दूरी रहेगा ठीक है ना कौन सा वाला दूरी ये वाला ये दोनों भूजा के दूरी वाला ठीक है वो क्या रहेगा थोड़ा सा ज्यादा और हाँ उसके बाग एंडर रूट टू यानि उसकोने से उसकोने तक अपने घर के रूम को देखो जी एजियूम करो कैसे बता हूं तुम लों को अच्छा उस दिन बता रहा था जान दो यह वाला बताया था न मैं तुम लों को देखो यहां से लेकर यहां तक का दूरी या फिर मैं ऐसे बढ़ा हूं देखो इसक यहां से लेकर यहां तक का जो दूरी एंदर रूट क्या होता है टू होता है अब इस कोने से लेकर इस कोने तक 20 से ऐसे जाएगा ना वह एंदर रूट 3 होता है मैं यह बोल रहूं कि यह जो दूरी है ना यहां से लेकर दिखो यह जो केंदर वाला जो दूरी रहेगा अंदर यो अंदर वाला जो दूरी है अंदर शीका पास है तो यह रिष्ट में तो यह यह को नहींद ना चीज़ा यह इस कूने से एस कूने जा रहे थे से भी जो रस्त मेंost एफा फूतर और है लस्त में आया था तुछ बीज में रेस्तिना रहे थो यह जाधा पास रहें वह दूरी तो बहुत इस कोणे के दूरी तो और जाब नहीं से दूरी जासे occup दूर के जादा रहे algún ये वाला थोड़ा सुझे जादा और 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 जादा रहता है भले डाइग्राम में नहीं दिखा पा रह। ठीक है तो थर्ड नियरेस्ट नई बर कौन होगा एंडर रूट टू आला होगा तो उसे साथ से इसका समझ मनने वाए संख्या कितना आएगा 12 आएगा 12 समझ आया एक्दम सांत हो ठीक है क्या बोड़ों बीच में भी रहता है अब यवी कण टिक है इन दोनों एक कन है इसके अपने निकटम कितने से घेर हुआ है ठीक है प्रथम कणों के बीच की नियूनितम दूरी देखना है यह दोनों के बीच के जो दूरी रहता है वो और रहता है इसके और इसके बीच के तो इसको बुले कणों के बीच की निवनतम दूरी एंडर्वुट 3 बार 2 कभी भी एंडर्वुट 3 वाला आता है तो मैं क्या है का बोले हुआ है आठ है कि बोलो समदे वैसंग के कमान कितना है अब उसके बाद यह वाला दूरी होगा अब दूसरा नंबर कर दूसरा पढ़ो सी देखो बोलो मैं तो यह वाला होगा ना इसके कड़ों के बीच की जो दूरी रहेगा इस नियुन नतम से तो थोड़ा सा ज्यादा रहेगा और लास्ट देखेंगे किस में समनवय संख्या देखेंगे जी FCC में वार करते हैं किसमें समनवय संख्या का मान FCC में FCC आ ड़क चलो द्हानुला कि सम नुवम संग्छा its ऐध्क्यкими क्या होता है ऐध्या तु क्या हुवा चलो दिखो क्या हुथ है जायक्या हुआ कि यहीं चोचला मुल पसंद नहीं है जी यह नहीं तब मीन ओप चोचला हमारे एक साथी है वो बोल रहा था कि मैं पढ़ाते-पढ़ाते नहां लेता हूं करके कैसे नहाता है पूशे तो पसीने से बोल रहा है चलो ध्यान दो एक दो तीन चार पांक छै साथ आठ नव दस ग्यारा बारा एरा चाउदा यहां काहरेगा ठीक है होता है न भई फलक के इंद्र पर उकस्थित है ठीक है फलक के इंद्र पर उकस्थित है यहां से लेकर यहां दूरी पूरा का दूरी न अजबीच का बोलते दें अर्ञार यहां से इस कोने से इस कोने तक के अज़िए ऑंDRt jeunes कोने से इस कोने तक क्या जाता है जलती होता है इंसानों से ठीक है घ्षान तो यह है यह एंडरूट गज़ाइब पास है एंडरूट गज़ाइब दूबए टूब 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 टू ऑफदिना वहां कितना आता है बारा जो उसके बांद देखा थो पहला तो आगे घ्चा बारा एक मिनिट कुछ गलत थोड़ी कर रहूं, कुछ गलत थोड़ी कर रहूं, ने कर रहूं भी मैं, एक मिनट देख लेने दो, कितना आता है, बारा, अच्छा, उसके बाद देखो, द्वीती ये कौन होगा, ये वाला हो जाएगा, second, ए हो जाएगा, तो ए बराबर क्या हो जाएगा तुम् आपको ज्याद करना है क्या, समणवाज संख्या, प्रथम, द्वीती और तृतिक, तो एक चार्ड बना ले क्या, याद करने के लिए जी, बना ले, ठीक है, बनाते है, अच्छा, इसको लिख लिए रहे रहे ना, ट्रीक है, बस दिमांग में रखना है, कि कभी भी देखो, ये A, रूट 2 वाला केस आ जाए, तो क्या आएगा, बोला हुमें, 12, कभी भी A से रिलेटेड आ जाएके वल, तो 6 आएगा, रूट 3 वाले दिख गया, तो 8, कड़ों के बीच की नियुनतंदूरी दिख गया, इसके गुनाज में, अंडर रूट 2 के गुनाज में दिख गय बना लेते हैं, बना लेते हैं, एक मिनट, ठीक है, देखो, ये है, इकाई सेल, इकाई सेल, ठीक है, कौन-कौन से इकाई सेल हो सकता है, ठीक है, कड़ों के बीच की नियुनतंदूरी, कड़ों के बीच की नियुनतंदूरी, एक मिनट देख लेते हैं, ये क्या है, निकट निकट तम पड़ोसी फिर नियून तम दूरी है जी निकट तम पड़ोसी कौन-कौन हो सकते हैं निकट तम पड़ोसी नियून तम दूरी कणों के बीच की नियून तम दूरी कणों के बीच की नियून तम दूरी और लाश्ट हम लिख देंगे क्या समणवय संख्या समणवय हैं संख्या है एक दम 60 में रिवाईज हो जाएं सभसे से पहले किसके पपड़ें bodih BCC फिर क्या पपढ़ें The FCC FCC में ध्यांसे रिखो एक दम या आद करो ये जो हमा एक डागता कंटा अलॉजी और ये रहता है और उसी कौन रहता है यह दोनों आपस में पड़ों से हैं ना एक दम जाता निकट स्थित रहते थे याद करो ठीक है नियुन तम दुरी क्या आता है क्या आता है और समने वैसन के कितना मायन है चैक अच्छा बीच इसी का देखो यहां पास बीच में रहता था याद करो ठीक है तो यह वाला तो टोटल एंडर रूट कितना होता है देखो क्या होगा इन दूरि क्या होगा kऊरणा से लेकर बौडी में ठॉक होला क्या क्या होगा आंक्क आता है तो निय तो कॉर्णर से फलक के अंदर क्या बहुत है फेस सेंटर टक रहता है यानि कि यह आए जाएगा आपका एंडर रूट टू बाई टू यह से लेकर एंडर रूट टू होता है ना तो यह बीच के है एंडर रूट टू बाई टू तो यह हो गया नियुनतम दूरी निकटम पड कि नहीं कि छप गया जी ठीक है और यह वाला लिख लेना तुम्हारे याद कर निकले ठीक है तो इस तरीके से बच्चों आप लोग को समध आ गया होगा कि इसके बारे में समणवय संख्या के बारे में ठीक है तो अमीद है यह सब वीडियो आपको अच्छा लग रहा होग इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे हम लोग क्या संकुलन च्छमता ठीक है तो मिलते हैं अगले वीडियो में ध्युक्त